दिल्ली में चलती ट्रेन में कुछ ऐसा हुआ जिसे देख करके आपका दिल दह जायेगा रोंगटे खड़े हो जाएंगे आपके पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी ऐसा ही एक घिनोना, अपराद एक घिनोना काम दिल्ली की चलती हुई ट्रेन में हुआ जहां जो देख करके और जो सुन करके आपके खोश उड़ जाएंगे पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी आपका दिल दहल जाएगा दर असल बात कर रहा हूँ मैं दिल्ली और जो पुरानी दिल्ली और सहद्रा रेलवे स्टेशनों के बीच ऐसी वारदात हुई जिसे देख करके सुन करके आपके खोश उड़ जाएंगे आपके पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी मामला कुछ ऐसा है कि सहद्रा रेलवे स्टेशन और पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशनों के बीच एक महिला 32 वर्षिय महिला ट्रेन में यात्रा करती है महिला डिब्बे में पांच महिलाए यात्रा कर रही थी लेकिन उन में से चार जो महिलाए थी वो शहद्रा रेलवे स्टेशन उतर जाती है वहां से तीन युवक उस दिब्बे में सवार हो जाते हैं तीनों युवकों का एक ही मक्सद था कि लूट पाट करना वो लूट पाट के मक्सद से उस दिब्बे में गुशते हैं उस दिब्बे में सवार हो जाते हैं और उनका मकसद एक ही था कि लूट पार्ट करनी है लेकिन दो यूवक होते हैं वो उस महिला का बैद छीन करके फरार हो जाते हैं। उन मेंसे एक यूवक था उसका इरादा कुछ अलग ही था। इरादा भी ऐसा कि सुन करके दिल दहल जाता है। ऐसे लोगों को किस तरह से लोग सोचते होंगे वो उसने क्या सोचा होगा देख करके क्योंकि उस जो महिला डिबबा था उसमें सिरफ एक ही महिला थी। क्योंकि उन में चार थी वो सहद्रा रेलो इस्टेसन उतर गई थी फिर एक ही महिला उसमें सवार कर रही थी। वो जो यूवक था वो उस महिला के साथ मारफीट करता है। उसके साथ बलातकार करता है। ऐसी घिनोनी हरकत को अंजाम देता है। लेकिन महिला उसे संगर्श करती है। जब महिला को संगर्श करते हुए देख करके वहां दो बीच जो स्टेसन आता है। वहां से दो पुलिस के करमचारी जो कॉंस्टेबल होते हैं वो उस ट्रेन में सवार हो जाते हैं। जैसे ही ट्रेन पुरानी दिलली रेलवे स्टेसन पर रुकती है। जो पुलिस के जवान थे उन्होंने ये साथ देखा। उन्होंने उस जो यूवक था उसको पकड़ लेते हैं। क्योंकि पकड़ करके उनको हस्पताल ले जाये जाता है दोनों को महिला और उस यूवक को क्योंकि ट्रेन में उन दोनों के बीच ऐसी जड़ब होती है कि दोनों के चोट लगती है और चोट लगने के कारण कुछ लहु लुहान हो जाते हैं दोनों ही। इसलिए दोनों को हस्पताल ले जाये जाता है और हस्पताल ले जा करके दोनों का उपचार किया जाता है। हुआ है और यूवक को गिरफतार कर लेती है पुलिस अलग अलग धाराओं के तहट मुगदमा दर्ज हो जाता है। पुलिस जो आरोपी था उसका नाम सहबाज बता रही है। पच्चीज वर्षे था वो यूवक उसने महिला के साथ ऐसा गहिनोना काम किया। मारपीट की उसके साथ साथ उसने दूसकरम यानि बलातकार भी किया। फिर महिला जो थी वो शहाद्रा से पुरानी दिल्ली रेल्वेस्टेशन आ रही थी। महिला को बताया जा रहा है कि महिला बिहार की रहने वाली थी। वो बिहार से नई दिल्ली जो दिल्ली थी वहां आ रही थी और वो आ रही थी किसी पारिवारिक समारों में। क्योंकि वहां कोई उनके परिवार वाले दिल्ली में रहते हैं और उनके कुछ कोई समारो था, साधी पार्टी होगी, उसके उसमें सामिल होने के लिए वो महिला दिल्ली आ रही थी, उस समय उस महिला के साथ ऐसा घिनोना अपराद हुआ, उस महिला के साथ बलातकार हो गया, मार्फित हो गई क्योंकि वह उस समय उस डिबे में अकेली थी और डिबा था महिलाओं का उनली फोर महिलाए उस डिबे में यातरा कर सकती थी लेकिन सहद्रा रेलवे स्टेशन से वो यूवक उस ट्रेन में सवार हो जाते हैं उस डिबे में सवार हो जाते हैं और उसके बाद वो यूवक जो दो थी वो तो बैग लेकर के फरार हो जाते हैं क्यूंकि उनका इरादा एक ही था तीनों यूगकों का कि सिरफ ओ सिरफ लूट पाट करनी है हमें कुछ नहीं चाहिए हमें सिरफ लूट करनी है और उसके बाद वहाँ से फरार हो जाना है लेकिन जो एक यूगक था उनमें से उसका जो दिल था वो उस महिला को देख करके मा चल गया और उसने उस महिला के साथ गलत कर बेठा और गलत का अंजाम आपको पता है कि क्या होता है वहां पुलिस वाले पहले से ही पहुंच गए और युवक को पकड़ करके जेल की सलाकों के पीछे दकेल दिया उस पर मुकदमा दर्ज हो गया और मुकदमा दर्ज करके गिरबतार कर लिया गया गिरबतार करके उस जो युवक था उसको पुलिस ले गई और महिला को वहां से उसके जो सिस समारों में जा रही थी महिला वहां पर उस महिला को छोड़ दिया जाता है महिला ने बताया कि महिला एक साधी समारों में जा रही है उनके परिवार वाले यहां दिल्ली में कहीं रहते हैं किस इलाके में तो महिला ने वहां जाने के लिए कहा कि मैं वहां जा रही थी इसी बीच मेरे साथ यसा हादसा हुआ लेकिन कहते हैं ना कि रस्ते में हम सोच क कुछ आते हैं घर से लेकिन रस्ते में क्या हो जाता है किसी को कोई पता नहीं होता है वही काम उस महिला के साथ हुआ उसने सोचा नहीं था कि उसके साथ ऐसी घिनोनी हरकत होगी ऐसा काम उसके साथ होगा वो तो एक साधी समारों में एक पारिवारिक समारों में जाने के बिहार से दिल्ली आ रही थी लेकिन उसे क्या पता था कि बीच रास्ते में उसके साथ इतनी बड़ी वारदात हो जाएगी इतना बड़ा घिनोना काम हो जाएगा उसने कभी सोचा भी नहीं होगा ऐसा सुनकर के परिवार वालों पर क्या बीचती है वो उनके परिवार वाले ही जानते हैं दिल दहल जाता है जब ऐसी घिनोनी हरकते सुनते हैं जब ऐसा घिनोना काम होता है तो दिल दहल जाता है पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाती है रोंगटे खड़े हो जाते हैं जब तो ऐसी वारदाते हम सुनते हैं देखते हैं तो और वही उस महिला के साथ हुआ तो उनके परिवार वालों पर क्या बीती होगी क्या उनके परिवार वालों ने वो सहन किया होगा ऐसा काम किसी भी महिला के साथ अगर होता है तो परिवार वालों के उपर बहुत बुरी बीती है रोंगटे खड़े हो जाते हैं दोस्तों ऐसी जो गिनोनी हरकते होती हैं जो लोग होते हैं हवस के सिकारी होते हैं वो ऐसा काम तो कर देते हैं लेकिन उनको ये पता नहीं होता है कि इस महिला के घरवालों के साथ इस महिला के साथ क्या बीतेगी क्या इसके घरवाले सोचे उनके दिल पे क्या बीतेगी इस महिला का क्या हवाल होगा वो कुछ नहीं सोचते हैं क्योंकि वो हवस के पूजारी होते हैं और उनका काम शिरफ एक है कि अपनी हवस मिटाने का काम बस only for अपनी हवस मिटाने के लिए वो ऐसा काम करते हैं उनका काम है शिरफ पांच और दस म जीने नहीं देते हैं। एक तरफ दुनिया कहती है कि उनके साथ ऐसा हुआ लेकिन पीट पीछे दुनिया बहुत बुरे-बुरे सवाल खड़े करती है कि क्या पता क्या हुआ होगा इसके साथ। ये किसलिए गई होगी ऐसे गहिनोंने बाते होती हैं और वो शहन करने परती ह है ये दो महीला και परिवार-वार को क्योंकि लोग शिरफ उंगुलिया उठाना जानते हैं उनके सब्सक्रास पता क्या हुआ है। जिस पर बीत गक्ता होता है उसे ही पता होता है दोस्तों क्योंकि अंगुलिया फ़ीपज सब्सक्राइबMartin के सब्सक्रास आइख़ा किस त अमाज के लोग इस चीज को नहीं देखतے हैं, सामने हमारे कुछ बोलते हैं और पीड़ período हमारे कुछ बोलते हैं तो ऐसे वैसी दरिंदे होते हैं जो यह नहीं सोचते हैं कि इसके साथ क्या होगा, क्या बीतेगी, क्या इसके घरवालों को सेहन करना पड़ेगा, लेकिन हवस के पुजारी सिरफ एक ही चीज जानते हैं और वो जानते हैं अपनी हवस मिटाना अपनी हवस मिटाने के लिए दरिंदे क्या क्या कर बैड़ते हैं उनको ही पता है कि वो अपनी हवास मिटाने के लिए कैसी कैसी हरकतों को अंजाम दे देते हैं उनको यही पता नहीं होता है कि अग यह अंजाम जो हमने यह किया है गलत इसका अंजाम क्या होता है वो अंजाम की परवाही नहीं करते हैं उनका काम है चिए उन्हों और सिर्प हावास मिताना और वह उन्होंने उस महिला के साथ किया जो शादी शमारों में जा रही थि किसी पारिवारी शमारों में और उसने ऐसा काम कर दिया तो महिला कहां जाएगी तो दोस्तो ऐसे लोगों से साफ़दान रहना चाहिए, जब हम सफर में जाएं, तो ऐसी चीज से साफ़दान रहना चाहिए, क्योंकि रस्ते में हमारे साथ क्या होता है, किसी को पता नहीं होता है, और क्या से क्या हो सकता है, हम सोच भी नहीं सकते, उस महिला को क्या पता था कि उसके साथ ऐसा भी हो जाएगा वो तो एक पारिवारी समारों में जाने के लिए जा रही थी उसको थोड़ी पता था कि वो रस्ते में उसके साथ ऐसा भी हो सकता है तो किसी के साथ भी ऐसी दुर घटना घट सकती है तो सावदान रहे सेप रहे और ध्यान रहे अपना